बाबरी मस्जिद की नाइंसाफी का बदला मुसलमान लेने सड़कों पर उतर आए हैं। ये बात सुन के हर हिंदूवादी संगठन के लोग डंडा झंडा लेकर सड़कों पर उतर आते हैं, लेकिन भला तो हो यूपी पुलिस का, जिन्होंने इस बात का खुलासा कर दिया है कि डंडा झंडा लेकर जब पुलिस इस धमकी देने वाले के पास मुंबई में पहुंची तो इनका नाम उस्मान अली ना निकलकर ये तो अनिल रामदास घोटके निकले। और फिर उसके बाद क्या था, ये डंडे झंडे कहीं गायब हो गए। और इन डंडे झंडे के नाम पर इन्होंने जिस तरीके से बम से उड़ाने की धमकी दी थी, बाबरी मस्जिद के इंसाफ के नाम पर अयोध्या मंदिर को लेकर, उसके बाद सबके डंडे झंडे कहीं गायब हो गए दोस्तों। तो इस बात में तो यूपी पुलिस को शाबाशी देने के साथ साथ उनका शुक्रिया अदा करना भी जरूर बनता है कि यूपी पुलिस ने एक बड़ा खुलासा करके राम जन्मभूमि को बम से उड़ाने वाले अभियुक्त का नाम यहां नहीं लिखेगा गोदी मीडिया। हम आपको बता दें कि वो उस्मान अली मूसा नहीं बल्कि अनिल रामदेव घोटके निकला है। और ये जिस तरह से सोशल मीडिया पर फिर से मुसलमानों को निशाना बनाने के लिए इस खबर को बार-बार हवाला देकर मुसलमान तो आतंकी ही होता है कहने वालों के मुंह पर किसी और ने तमाचा नहीं, खुद यूपी पुलिस ने इस खबर को सामने रखकर उनके मुंह पर जड़ दिया है। हम आपको बता दें दोस्तों कि अयोध्या का राम जन्मभूमि को उड़ाने के साथ-साथ दिल्ली मेट्रो स्टेशन को भी बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। इसमें अनिल रामदास और उसकी पत्नी को गिरफ्तार कर लिया गया है। वह इंटरनेट कॉलिंग से बिलाल बनकर धमकी दे रहा था और जब इन्हें पुलिस गिरफ्तार करने पहुंची तो उन्होंने खुलासा किया कि ये जो बिलाल बनकर मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, ये कोई मुसलमान नहीं है। मुसलमान इतना समझदार है कि ऐसी छोटी चीजों में वो पड़ता ही नहीं है दोस्तों। और जब पुलिस इनके पास पहुंची तो अनिल के पास क्या-क्या मिला है आपको खुद जानकर हैरानी होगी, क्योंकि खुद को मुसलमान दिखाने के लिए मुसलमान जैसी तमाम चीजें होना भी तो जरूरी है। इनके पास से कुरान मिली है दोस्तों, ताबीज भी मिली है, टोपी भी बरामद की गई है, लेकिन ये खुद को मुसलमान कहते कहते अपना जो असली पहचान है वो छुपाना भूल गए, जिसका खुलासा किसी और ने नहीं, खुद यूपी पुलिस ने इस बात से कर दिया कि जिस तरीके से ये तमाम प्रकरण किया जा रहा था, उस प्रकरण को पूरी तरीके से खोलते हुए यूपी पुलिस ने क्या कहा है, हम आपको इस रिपोर्ट में आगे बताएंगे। पूरी खबर को जानने के लिए video के अंत तक जुड़े रहिए। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर चैनल को ज्वाइन का भी बटन दबाएं ताकि सच्ची पत्रकारिता में वो तमाम खुलासे हम बिना डरे कर सकें, क्योंकि सत्ता की जिस तरीके से मनमर्जी है वो सच्ची खबर दिखाने वालों के खिलाफ ही कार्रवाई करने में जुटी है। दोस्तों, अब हम आपको बता दें कि यूपी के अयोध्या जिले के श्री राम जन्मभूमि को बम से उड़ाने की धमकी देने वाले दंपति को अयोध्या पुलिस ने महाराष्ट्र से गिरफ्तार कर लिया है। राम जन्मभूमि पुलिस ने इस बात को लेकर खुलासा किया है कि यूपी पुलिस में गर्लफ्रेंड के भाई को फंसाने की नीयत से आरोपी अनिल ने राम जन्मभूमि को उड़ाने की धमकी तक दे डाली। अयोध्या पुलिस ने यह भी बताया कि कॉलिंग के जरिए आरोपी ने अयोध्या निवासी मनोज कुमार के फोन पर 2 फरवरी को राम जन्मभूमि को बम से उड़ाने की धमकी दी थी। अयोध्या पुलिस को जांच के दौरान इस बात की जानकारी मिली। हालांकि इस बात का खुलासा कॉल ट्रेस होने के दौरान हुआ। तो अनिल ने अपनी गर्लफ्रेंड के भाई को फंसाने की नीयत से रामलला को बम से उड़ाने की धमकी दे डाली थी। आरोपी ने नेट कॉलिंग पर खुद को दिल्ली का रहने वाला बताया था और उसी के साथ साथ खुलासे के बाद पुलिस ने इस दंपति को महाराष्ट्र में जाकर जब गिरफ्तार किया तो इनके साथ इनके साथ इनके पास कुरान बरामद हुई, इनके इनकी दाढ़ी वाली तस्वीरें भी सामने आई, इनके पास तो टोपी भी साबित हुई। अब चाहे आप घर में कुरान रख लीजिए, टोपी पहन लीजिए या दाढ़ी लगा लीजिए, लेकिन ईमान वाला मुसलमान ऐसा कभी कर ही नहीं सकता। ये कोई स्टेटमेंट नहीं है, ये वो सच्चाई है कि जब आप किसी मुसलमान से मिलेंगे तो वो नफरती नहीं, वो भारत के संविधान को मानने वाला वो सच्चा सिपाही है जो लगातार सिर्फ और सिर्फ संविधान में न्यायपालिका पर यकीन करता है और बाबरी मस्जिद के आए हुए उस फैसले का सम्मान करता है। फिर हिंदूवादी संगठनों को सिर्फ और सिर्फ नफरत फैलाने के नाम पर किसी को शिकार बनाना आता है तो वो सीधा मुसलमान बनकर फर्जी हिंदू के भेष में आकर नफरत फैलाकर सोचता है कि वो तो माला माल बन जाएगा। लेकिन इसमें पूरी तरह से शाबाशी यूपी पुलिस को दी जानी चाहिए और शुक्रिया भी यूपी पुलिस का किया जाना चाहिए कि कॉल ट्रेस में सच्चाई का पता चल गया, क्योंकि आए दिन सोशल मीडिया पर video जो मुसलमानों को लेकर viral होते रहते हैं, उनकी सच्चाई खोजने पर सीधा पता चलता है कि ये फर्जी हिंदू हैं जो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के नाम पर अपनी बेरोजगारी हुई उस जेब को भरना चाहते हैं जिससे उन्हें दो वक्त का खाना मिल जाए। क्योंकि ट्विटर पर ट्रोलर्स तो आजकल अपने धर्म के नाम पर ही घर में राशन भर पाते हैं और फिर इस तरीके के नफरती आतंकी सिर्फ और सिर्फ इस्लाम को बहाना बनाकर पूरी तरह से सिर्फ इस्लाम को टारगेट करते हैं ताकि मुसलमानों को फिर से दाढ़ी टोपी के नाम पर गाजर मूली की तरह छीनने की बात साफ तौर पर कही जाए। लेकिन इस देश का न्याय अभी भी जिंदा है। इस देश की न्यायपालिका सही और गलत के बीच फर्क करना जानती है और उस फर्क करने को लेकर जिस तरीके से ये कार्रवाई हुई है, इसके बाद यूपी पुलिस वाहवाही पूरी तरफ से बटोरती हुई नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों, आपको यह भी जान लेना जरूरी हो जाता है कि ये पहली बार ऐसा प्रकरण नहीं हुआ है। रमजान के दौरान भी यूपी में जिस तरीके से गोश्त के टुकड़ों को फेंककर मुसलमानों को टारगेट करने की कोशिश की गई थी, तो उस वक्त भी यूपी पुलिस ने समझदारी का साफ तौर पर मुजाहरा देते हुए तमाम झूठे प्रोपेगेंडा को बेनकाब कर बताया था कि मुसलमानों का इस पूरे प्रकरण में कोई लेना देना नहीं था। और जब सीसीटीवी फुटेज सामने आई थी तो उस सीसीटीवी फुटेज में दिखाई देने वाले लोगों ने टोपी और दाढ़ी और कुर्ता उनका दिखाई दे रहा था। तो अब इन्हें मुसलमानों को निशाना बनाने के लिए उनकी तरह दिखना भी इनकी प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे पहला इसलिए हो गया है क्योंकि ऐसे दिखेंगे नहीं तो इनके घर की रोटी चलेगी नहीं। फिर चाहे ये फर्जी बाबा जैसे तमाम लोग आकर इस्लाम और मुसलमान को बदनाम करने की चाहे कितनी भी कोशिश कर लें, उसके बीच भारत की न्यायपालिका और पुलिस तमाम उस झूठे प्रोपेगेंडा को बेनकाब कर इनके मुंह पर तमाचा जड़ती हुई साफ दिखाई देती रहेगी, क्योंकि इस देश का संविधान जानता है कि सही और गलत के बीच में फर्क क्या है। फिर चाहे सत्ता जितनी भी चाहे नफरतकारी नीतियों को अपनाकर मुसलमानों को टारगेट कर ले, लेकिन जब पुलिस न्यायपालिका अपना सही डंडा चलाकर सच्चाई खोजने निकलती है तो इनकी सच्चाई के नाम पर पैंट गीली हो जाती है। कैसी लगी ये खबर? कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय देना ना भूलिएगा। शुक्रिया।